इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुफलक के बारे में। तो बहुफलक ऐसे तीन विमीय आकृतियां होती हैं जिनकी सतह सपाट और किनारे सीधे होते हैं। तो मैं यहाँ पे एक तीन विमीय आकृति बनाता हूँ एक घन के रूप में। तो यहाँ पे इसकी जो सतह है वो सपाट है और इसके किनारे जो हैं वो सीधे हैं। तो ये यहाँ पर बन गया है एक घन, जो है एक तीन विमीय आकृति, और इसे हम कहते हैं बहुफलक। मैं यहाँ पर एक और उदाहरण ले लेता हूँ बहुफलक का, एक आयताकार पिरामिड के रूप में। तो यहाँ पे इसका जो आधार है वो एक आयत है और यहाँ पर सारी जो किनारे हैं वो मिलेंगे इस बिंदु पे और यहाँ पे ये सारे त्रिकोण बन जाएंगे और इसे हम कहते हैं आयताकार पिरामिड, क्योंकि इसका जो आधार है वो यहाँ पर एक आयत है। तो ये यहाँ पर कुछ उदाहरण हैं बहुफलक के। अब यहाँ मैं बात करना चाहता हूँ इन बहुफलक के जाल के बारे में। तो यहाँ पे ज़रा मैं इसे पारदर्शी बना लेता हूँ। तो ये हमारा घन है जो तीन विमीय आकृति है और हम बात करना चाहते हैं इसके जाल के बारे में। तो अब इसके जो जाल हैं वो क्या होते हैं? तो समझो कि ये जो बहुफलक हैं ये बने हुए हैं कागज़ से, और अब अगर इसे हम काट कर पूरी तरह से खोल दें और वो कागज़ एक सपाट सतह पर बिछा दें तो वो बन जाएगा इस बहुफलक का जाल। और एक बहुफलक के बहुत सारे जाल हो सकते हैं और उन जालों को अगर हम फिर से उठाकर मोड़ेंगे तो हमें वापस से हमारे बहुफलक मिल जाएंगे। तो चलो हम इस घन का जाल बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं शुरू करना चाहता हूँ इस घन के आधार से। इसे मैं यहाँ हरे रंग से दर्शा रहा हूँ। तो यहाँ मैं सबसे पहले बना लेता हूँ इस घन का आधार, जो एक वर्ग है, इसे मैंने हरे रंग से दर्शाया है। और अब हम बात करते हैं ये वाले फलक की जो इस हरे फलक के साथ जुड़ा हुआ है। तो वो मैं यहाँ बनाता हूँ। अब समझो कि ये कैसे हो रहा है कि ये वाले फलक को मैं खोल देता हूँ। तो जब ये खुलेगा तो ये यहाँ पर हरे फलक के बाजू में चिपका हुआ रहेगा। तो ये मैं दर्शा देता हूँ ये नारंगी रंग से। और अब मैं लेता हूँ ये पीछे वाला फलक जो यहाँ पे मैं पीले रंग से दर्शा रहा हूँ, और इसे हम पीछे खोल देंगे, जो इस किनारे से, ये वाले किनारे से जुड़ा हुआ होगा इस हरे फलक से। तो अब तुम्हें समझ में आ रहा होगा कि ये जाल क्या है। तो यहाँ पर ये जो पीला फलक है ये हरे फलक के साथ जुड़ेगा, जो जुड़ा हुआ है इस किनारे से इस नारंगी फलक के साथ। चलो अब एक और फलक लेते हैं। ये ऊपर वाला जो फलक है इसे मैं यहाँ गुलाबी रंग से दर्शा देता हूँ। तो ये हो गया ऊपर वाला फलक।
अब इसे जब हम खोलेंगे तो ये किसी तो एक फलक के साथ जुड़ा हुआ होगा। तो समझो ये यहाँ से इस किनारे से इस पीले फलक के साथ जुड़ा हुआ है। तो इसे जब हम खोलेंगे ऐसे पीछे की तरफ तो पहले यहाँ पर ये पीला वाला फलक खुलेगा, फिर ये गुलाबी वाला। तो ये रहेगा यहाँ पे ये गुलाबी फलक जो जुड़ा हुआ होगा इस पीले फलक के साथ। और अब ये जो सामने वाला फलक है ये मैं बैंगनी रंग से यहाँ दिखा देता हूँ। तो ये जब बाहर खुलेगा तो ये हरे वाले फलक के साथ जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा बैंगनी वाला फलक। अब यहाँ पर जो आखिरी वाला फलक है उसे मैं ज़रा यहाँ हल्के हरे रंग से दर्शा देता हूँ। और अब ये किसी भी किनारे से जुड़ा हुआ हो सकता है। समझो वो ये अगर किनारे से जुड़ा हुआ होता तो इस हरे के बाजू में आता, और हो सकता है ये किसी और किनारे से भी जुड़ा हुआ हो। तो समझो यहाँ पर मैं इसे बनाता हूँ कि ये जो है ये पीले वाले फलक के किनारे से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर ये पीले वाले फलक के साथ यहाँ बाहर खुलेगा। तो यहाँ पर इसे मैं बनाता हूँ कि ये पीले वाले फलक के साथ जुड़ा हुआ है और जब ये बाहर खुलेगा तो वो इसके बाजू में यहाँ दिखाई देगा। तो इस तरीके से हम अपने तीन विमीय आकृति का जाल बना सकते हैं। अब चलो इस आयताकार पिरामिड का भी जाल बनाते हैं। तो शुरू करते हैं इसके आधार से। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बना लेता हूँ इसका आधार जो है एक आयत। तो ये मैंने यहाँ दर्शा दिया। और अब इसका जो त्रिकोणीय फलक है, समझो ये वाला, ये वाला यहाँ बाहर खुलेगा। तो ये नारंगी रंग से मैंने यहाँ दिखाया है कि ये है त्रिकोणीय फलक। और अब ये जो पीछे वाला फलक है इसे मैं पीले रंग से दर्शाता हूँ और ये जब बाहर खुलेगा तो ये यहाँ पे कुछ ऐसा जाल बनाएगा। तो ये हो गया पीला वाला फलक। और समझो ये जो तीसरा वाला जो फलक है यहाँ पे सामने की तरफ, ये मैं नीले रंग से दर्शाता हूँ। ये जब बाहर खुलेगा तो यहाँ पे ये आ जाएगा सामने की तरफ। तो ये हो गया हमारा नीला फलक। और जो आखिरी त्रिकोणीय फलक है ये मैं हरे रंग से दर्शाता हूँ। तो यहाँ पर जब इसे हम बाहर खोलेंगे तो इस आयत के साथ यहाँ पर ये चिपका हुआ होगा और ये बन जाएगा हमारा आखिरी त्रिकोणीय फलक। अब ये जाल एक दूसरे तरीके से ही बन सकता है। समझो ये जो हरा वाला फलक है ये यहाँ हमारे आधार से नहीं बल्कि यहाँ पर ये जो नीला वाला फलक है इस किनारे से, ये ज़रा मैं अच्छे से दिखाता हूँ। तो समझो कि वो ये वाले किनारे से जुड़ा हुआ हो इस नीले फलक के साथ, तो वो जब खुलेगा तो वो कैसे दिखेगा? तो वो यहाँ पे नीले फलक के साथ इस किनारे से जुड़ा हुआ है और वो कुछ ऐसा यहाँ पर दिखाई देगा। तो इस तरह से हमने इस वीडियो में ये आयताकार पिरामिड और ये घन लेकर, ये तीन विमीय आकृतियां लेकर उन्हें यहाँ पर खोलकर इस तरह से जाल बनाए। और हम चाहें तो इन जाल को जब हम वापस से बंद करेंगे तो हमें फिर से ये तीन विमीय आकृतियां मिल जाएंगी।